जय हिंद, Future Of India और आप सभी लोगों का स्वागत है। मैं हूं हिमांशु कुमार। इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कुल दो स्टॉक के बारे में। एक का नाम है Paytm. Paytm में आज भारी गिरावट हुई है। बेसिकली उस गिरावट के पीछे की वजह के बारे में बात करेंगे और यह भी जानेंगे कि ये गिरावट अस्थायी है या कुछ दिनों तक गिरावट ऐसे ही चलते रहेगा। यदि गिरावट कुछ दिनों तक ऐसे ही चलता रहा तब तो इसके निवेशक जो हैं वो बर्बादी के कगार पर पहले से ही हैं, पूरे बर्बाद हो जाएंगे। हालांकि Paytm ऐसा कुछ नहीं होने वाला है, इसके बारे में तफसील से बात होगी। और दूसरी जो कंपनी है हमारी आज की इस वीडियो में जिसके बारे में बात करेंगे उसका नाम है Ratan power, Rattan India power. Power sector की एक छोटी सी कंपनी है। इस छोटी सी तो कंपनी नहीं है, हालांकि स्मॉल कंपनी है। इसको लेकर भी काफ़ी कमेंट आ रहे थे वीडियो में, तो इसके बारे में भी बात होगी। शुरुआत Paytm से करते हैं। देखिए, Paytm में आज के दिन तकरीबन 10 से 11 परसेंट के आसपास गिरावट देखने को मिली है। जहां कल इसकी जो क्लोजिंग प्राइस थी वो छः सौ एक रुपये थी, आज इसकी क्लोजिंग प्राइस पाँच सौ पैंतीस रुपये के आसपास रही है। तकरीबन आप देख सकते हैं कि ये साठ सत्तर रुपये के आसपास इसमें गिरावट देखने को मिली है। ऐसा इसलिए हुआ है क्योंकि इसमें इसके जो बड़े इन्वेस्टर्स थे, इसमें दो बड़े इन्वेस्टर हैं, अली बाबा और एक का नाम है इसमें soft bank. Soft bank basically दो हज़ार सत्रह से ही Paytm इन्वेस्टर है। और आपको पता है कि अब इनका जो लॉकिंग पीरियड है, जब आईपीओ आया था उसके बाद जो बड़े इन्वेस्टर्स होते हैं उनके लिए लॉकिंग पीरियड होता है, साल भर का लॉकिंग पीरियड समाप्त हो गया है। तो सॉफ्ट बैंक ने आज Paytm से अपनी बड़ी हिस्सेदारी सेल की है। Paytm पर सॉफ्ट बैंक को शायद भरोसा नहीं रहा है। सॉफ्ट बैंक ने आज इसमें तकरीबन पचास परसेंट अपना स्टेक जो है सेल कर दिया है और पाँच सौ पचपन रुपये के ऑर्डर पर इसने अपने 50 परसेंट स्टॉक को सेल कर दिया है। तकरीबन जो 50 परसेंट शेयर सेल किया है इसका यदि मूल्य जानेंगे तो तकरीबन 200 मिलियन डॉलर निकल कर सामने आता है। यदि भारतीय रुपये में बात करें तो तकरीबन ये सोलह सौ करोड़ रुपए के आसपास हुआ है। तो जब पाँच पचास परसेंट शेयर सॉफ्ट बैंक ने सेल किया है पाँच सौ पचपन रुपये के आसपास, तब जाकर आज इसका प्राइस दस परसेंट टूटा है और दस ग्यारह परसेंट टूटने के बाद इसने पाँच सौ पैंतीस रुपये के आसपास आज अपना क्लोजिंग दिया है। देखिए, Paytm में आप, आपको करना क्या है कि Paytm का जो बावन वीक का लो है वो पाँच सौ दस रुपये के आसपास है, यानी कि शेयर अपने सपोर्ट लेवल के करीब आ रहा है, तो पैनिक नहीं होना है। ये अपने सपोर्ट लेवल के करीब आ रहा है तो सपोर्ट लेकर यहाँ से ऊपर उठेगा, इसलिए सॉफ्ट बैंक जा रहा है। लेकिन आपको यदि भरोसा है कंपनी पर तो जाने की जरूरत नहीं है, और कम से कम यदि आप आईपीओ के समय से बने हुए तब तो बिल्कुल निकलने की जरूरत नहीं। तो आप इसमें समय दीजिए, Paytm आपको निराश नहीं करेगा। भरोसा रखिए आप अपने इन्वेस्टमेंट पर और Paytm पर। और चूंकि ये एक लॉस मेकिंग कंपनी है तो नए लोगों के लिए या जो फ्रेश एंट्री करना चाहते हैं किसी भी तरीके से या एवरेजिंग करना चाहते हैं, इस तरह के काम करने की बिल्कुल कोई इसमें सलाह मशवरा नहीं है। बाकी आप अपने फाइनेंशियल कंसल्टेंट से सलाह कर लीजिएगा। अब हम लोग चलते हैं Rattan india power के बारे में बात करते हैं। Rattan india power कैसी कंपनी है, जो लोग ऊपर लेवल बाई करके फंसे हुए हैं उन्हें क्या करना चाहिए। देखिए, Rattan india power हम जानते हैं कि भारत की लार्जेस्ट पावर जनरेशन कंपनी है, बिजली बनाती है और ये थर्मल पावर प्लांट से बिजली बनाती है। बेसिकली इसके दो प्लांट हैं, एक अमरावती में और एक नासिक में, और उन दोनों प्लांट को मिलाकर देखेंगे तो यह तकरीबन सत्ताईस सौ मेगावाट की बिजली प्रोड्यूस करती है। यदि मार्केट के लिहाज से बात करें तो एक स्मॉल कैप कंपनी है, तकरीबन दो हज़ार दो सौ करोड़ के आसपास इस कंपनी का मार्केट कैप है, लेकिन उस मार्केट कैप के लिहाज से कंपनी का शेयर प्राइस काफ़ी कम है, इसलिए लोग इसको पेनी स्टॉक के श्रेणी में गिन लेते हैं, जबकि ये पेनी स्टॉक नहीं है। चार रुपये के आसपास इस कंपनी का शेयर प्राइस है। टेक्निक टेक्निकल एनालिसिस के माध्यम से आपको बताएं तो ये जो इसका स्ट्रॉन्ग सपोर्ट लेवल निकल कर सामने आता है वो साढ़े तीन रुपये के आसपास है। पिछले कई महीनों से ये स्टॉक कंसोलिडेशन रेंज में घूम रहा है। आपको पता है कि जब कोई स्टॉक कंसोलिडेट कर रहा होता है काफ़ी दिनों से, तो जब तक कंसोलिडेशन रेंज में रहेगा तब तक तो उसमें तेज़ी नहीं आएगी, चाहे फंडामेंटल कितना भी स्ट्रॉन्ग हो जाए। और फंडामेंटल स्ट्रॉन्ग होगा तो इसका शेयर प्राइस कंसोलिडेशन से बाहर जरूर निकलेगा। अभी आप दो जो इसका रेजिस्टेंस और सपोर्ट लेवल है उसको याद करके रखिए। रेजिस्टेंस लेवल है पाँच रुपये के आसपास, या तो रेजिस्टेंस लेवल को ब्रेक करके ऊपर चला जाए तब इसमें तेज़ी आने की संभावना है, या यदि इसका जो सपोर्ट लेवल है साढ़े तीन रुपये के नीचे चला जाए तब फिर और नीचे की तरफ तेज़ी आएगी और प्राइस तेज़ी से और नीचे चला जाएगा। लेकिन आपको ज़्यादा नीचे जाने तक इंतजार नहीं करना है। देखिए रतन पावर कंपनी ठीक है, भविष्य इसका उज्जवल है और पावर सेक्टर की कंपनी है तो कुछ सोचना नहीं है। लेकिन ध्यान देने वाली बात यह है कि काफ़ी दिनों से प्राइस एक रेंज बाउंड में घूम रहा है, जबकि यदि इसका फंडामेंटल धीरे धीरे मजबूत हो रहा था पिछले कुछ दिनों में तो ये ऐसा नहीं होता। अभी हाल ही में इस कंपनी के क्वार्टर के नतीजे भी आए हैं। सितंबर क्वार्टर का जो रिजल्ट आया है उसमें इस कंपनी का रेवेन्यू क्वार्टर वन से कम हो गया है। अभी इसका रेवेन्यू कम होकर सिर्फ सिर्फ छः सौ अड़तीस करोड़ रह गया है, जबकि पिछले क्वार्टर में आठ सौ तैंतालीस करोड़ था। और प्रॉफिट भी कम हुआ है कंपनी को। इस बार जो प्रॉफिट हुआ है, सॉरी प्रॉफिट तो हुआ नहीं है, लॉस हुआ है, पाँच सौ अठारह करोड़ का लॉस हुआ है। हालांकि पिछले क्वार्टर में भी कंपनी लॉस में थी, लेकिन तब इसको लॉस कम था, उस समय इसको सिर्फ तीन सौ अस्सी करोड़ के आसपास लॉस था। वहाँ से देखेंगे तो लॉस भी बढ़ गया है। इसके अलावा एक सुखद खबर ये निकल कर सामने आई है कि इस कंपनी में, यानी कि पावर जनरेशन की एक छोटी सी कंपनी है Rattan india power, इसमें विदेशी निवेशक अपना स्टेक धीरे धीरे बढ़ा रहे हैं। अभी देखेंगे तो इनका स्टेक बढ़कर जीरो पॉइंट तीन दो परसेंट हो गया है, देखो पिछले क्वार्टर में ये सिर्फ जीरो पॉइंट दो चार परसेंट के आसपास थे। यानी कि विदेशी निवेशक की जो पैनी नज़र है वो इस स्टॉक पर है। तो बाकी यदि फंडामेंटल आने वाले समय में इस कंपनी का स्ट्रॉन्ग होता है तो कंपनी के शेयर प्राइस में सुधार होते हुए दिख सकता है और उसके बाद इसमें तेजी आने की उम्मीद है। उम्मीद करता हूँ दोनों कंपनियों के बारे में जो बातें मैंने आपको बताई आप अच्छे से समझ पा रहे होंगे। फिर भी मन में कोई कन्फ्यूजन है तो आप मुझसे कमेंट में जरूर पूछिए। यदि पर्सनली जुड़कर मुझसे बातें करना चाहते हैं तो आप मुझे Instagram पर फॉलो कर लीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक धन्यवाद, शुक्रिया।